daily current news में अभी की खबर है, भारत में किसान आंदोलन के निर्विवाद नेता। आज यानी 22 फरवरी को Swami Sahajanand Saraswati का जन्म हुआ था। चलिए अब जानते हैं Swami Sahajanand Saraswati के बारे में। यह एक प्रसिद्ध संन्यासी, स्वतंत्रता सेनानी और प्रमुख किसान नेता थे। इनका जन्म 22 फरवरी अठारह को गाजीपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके बचपन का नाम नवरंग राय था। छोटी सी उम्र में ही यह आध्यात्म की ओर आकर्षित हो गए और मात्र 18 साल में अपारनाथ मठ के स्वामी अच्युतानंद से दीक्षा ले ली। इस दीक्षा के बाद ही इन्हें एक नया नाम Swami Sahajanand दिया गया। इस प्रकार यह वर्ष 1907 में संन्यासी बन गए। बाद में किसानों की दुर्दशा देख इन्होंने उनके लिए काम करना शुरू कर दिया। वर्ष 1920 में तिलक की मृत्यु के बाद इन्होंने तिलक स्वराज्य कोष के लिए धन इकट्ठा करना शुरू किया। इसी वर्ष यह एक समर्पित गांधीवादी के रूप में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस यानी आईएनसी में शामिल हो गए। इन्होंने बिहार के शाहाबाद और उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में असहयोग आंदोलन के आयोजन में प्रमुख भूमिका निभाई। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में इन्होंने bihar prantiya kisan sabha की स्थापना की। वहीं वर्ष 1936 में इन्होंने लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा की नींव रखी। इन्होंने वर्ष 1937 से 1938 में बिहार के बकाश्त आंदोलन का भी आयोजन किया। सुभाष चंद्र बोस ने इन्हें भारत में किसान आंदोलन का निर्विवाद नेता कहा। इन्होंने मेरा जीवन संघर्ष नाम से अपनी आत्मकथा लिखी है। 25 जून 1950 को पटना में इनका निधन हो गया। चलिए अब देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Swami Sahajanand Saraswati के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इनके बचपन का नाम नवरंग राय था। दो, वर्ष 1938 में इन्होंने लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा की नींव रखी। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।